Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। तो आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं, मैंने आपसे कहा था ना कि बीएड जो भी छात्र BA nd semester में है, फ़र्स्ट सेमेस्टर की बात करूंगा, फ़र्स्ट सेमेस्टर, तो उनके लिए हम लेके आए हैं Political Science. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला, आप देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैं सारे क्वेश्चन की वीडियो अपलोड कर रहा हूं आपके सिलेबस के लिए ताकि कोई दिक्कत ना आए। यहां बोला गया है कांग्रेस के प्रारंभिक उद्देश्य क्या थे, मतलब कार, जो कांग्रेस है उसका प्रारंभिक उद्देश्य क्या था, ये आपसे पूछता है क्वेश्चन कभी-कभी। तो ऐसे क्वेश्चन जब भी बन जाता है प्रारंभिक उद्देश्य के बारे में पूछे, तो मैं यहाँ चार उद्देश्य आपके लिए लाया हूं। चार उद्देश्यों को याद कर लेना, बस ज्यादा कुछ याद करने की जरूरत नहीं है, शॉर्ट में याद करना है। पढ़ा, देखो मुझे मेरा मकसद ये है कि ज्यादा देखो कम पढ़ो अच्छा पढ़ो, मैं ये चाहता हूं। तो वही आपको मैं बोल रहा हूं कि आप कम पढ़िए और अच्छा पढ़िए, और हमारे चैनल अभी Paper Hacker को सब्सक्राइब करिए। सारी वीडियो का लिंक आपको प्लेलिस्ट बनाकर दे रखा है, आप वहां जाकर भी दे सकते हैं, या फिर हमारे BA By Paper Hacker एक दूसरा चैनल है जिसका नाम है बीए, ठीक है, BA By Paper Hacker, Paper Hacker आप सर्च करेंगे नेट पे भी कर सकते हो, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उसको सब्सक्राइब कर लेना, वहां भी प्लेलिस्ट बनाकर हमने सारी वीडियो डाल रखी है। आपके इकोनॉमिक्स है, पॉलिटी है, हिंदी है, सारी बना रखी है। देखो यहां बोला गया कांग्रेस के प्रारंभिक उद्देश्य क्या है उसके बारे में देख लेते हैं। कांग्रेस के प्रारंभिक उद्देश्य के बारे में तो देखो बोला गया, यहां से लिखना स्टार्ट करेंगे तो आप सिंपल लिखना चाहें तो यहां से ऑप्शन नंबर एक दो तीन सी लिख सकते हैं, लेकिन मैं आपको यहां बता देता हूं क्या है। तो देखो कांग्रेस के प्रा-, जो प्रारंभिक अधिवेशन के अध्यक्ष जो थे श्री व्योमेश चंद्र बनर्जी थे, ठीक है, तो जो अधिवेशन के मुख्य अध्यक्ष थे जो, तो कांग्रेस के अध्यक्ष कह सकते हैं उद्देश्यों पर प्रकाश डालते हुए निम्न उद्देश्य घोषित किए। उन्होंने कुछ घोषित किए, किसने किए तो आप कहोगे चंद्र बनर्जी ने, ठीक है, कह सकते हैं व्योमेश चंद्र बनर्जी ने उन्होंने कुछ उद्देश्य दिए। अब उन्होंने पहला उद्देश्य दिया कि देश हित व उन्नति के लिए कार्य करने वाले सभी व्यक्तियों में पारस्परिक घनिष्ठता और मित्रता बढ़ाना उनका प्रथम उद्देश्य था। कांग्रेस का ये उनका प्रथम प्रारंभिक जो कह सकते हैं प्रारंभिक उद्देश्य था वो ये थे चार कि जो, जो देश के हित में जो व्यक्ति काम कर रहे हैं, ठीक है, उनके बीच में आपस में घनिष्ठता बढ़ाना, मित्रता बढ़ाना, भी आपस में मित्र बन के रहे और आगे बढ़ते काम करते रहे, ये उनका उद्देश्य था। और दूसरा उन्होंने और दूसरा उद्देश्य दिया कि सभी देशवासियों के वंश एवं धर्म एवं प्रांति संबंधी मतभेदों को मिटाकर राष्ट्रीय एकता की भावना को विकसित किया जाए। मतलब जो लोग धर्मवादी करते हैं कि तू हिंदू है मैं मुस्लिम हूँ, ये है वो है, लड़ा लहसुन जो भी है, तो वो सब की बात करने वाले हैं, तो उसको सबको मिटाकर भेदभाव को खत्म कर कर उसको राष्ट्रीय एकता का एकता की बात की जाए, वहां उसको विकसित किया जाए। तीसरा उन्होंने पॉइंट दिया कि महत्वपूर्ण और ठीक है आवश्यक सामाजिक प्रश्नों पर भारत के शिक्षित लोगों में विचार विमर्श होने के पश्चात परिवक्त सम्मिलित का उनका संग्रहण करना ही उसका मुख्य उद्देश्य था, तीसरा पॉइंट वाला। और जिसका चौथा पॉइंट इसमें डालेंगे कि आगामी जो है, जो आगामी वर्ष के लिए उन साधनों एवं कार्यक्रमों पर विचार करना, मतलब जो आने वाले जो वर्ष हैं उनमें ये विचार करना कि साधन कौन से हैं, कार्यक्रम क्या है, उन कार्यक्रम क्या करना चाहिए उन पे, और साथ ही साथ उनके अंतर्गत देश की राजनीतिक नेता देश से संबंधी कार्य कर सके, जिससे क्या होता है ऐसे विचारों पर कार्य करना, ऐसे साधनों पर कार्य करना जो राजनीतिक के जो नेता हैं वो उस संबंध पर कार्य कर सके। तो ये चार पॉइंट उन्होंने दिए थे जो कांग्रेस के प्रारंभिक उद्देश्य थे, ठीक है। तो इस तरीके से आपको बस तैयार करना है। ये क्वेश्चन पूछ लेता है शॉर्ट में, तो जब भी ऐसा क्वेश्चन कभी पूछे तो आप इस तरीके से क्वेश्चन करके आएंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना। Thank you for watching this video, bye bye.